नमस्कार दोस्तों, आप लोग का स्वागत है चैनल में। दोस्तों आज का टॉपिक है सिर के बाल को घने कैसे करें। हाँ दोस्तों, बालों को घने और काले लंबा बनाने के लिए किस तेल का इस्तेमाल करेंगे उसी की जानकारी लेंगे। तो दोस्तों मेरे साथ बने रहे और पूरी वीडियो देखिए, पसंद आई तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल पर बारे तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों बात करते हैं बालों की, तो प्रदूषण और बिगड़ते हुए खान पान के चलते बाल अब तेज़ी से रूखे और बेजान होते जा रहे हैं, जिसके चलते इनकी ग्रोथ भी प्रभावित हो रही है। वह तेज़ी से टूट और झड़ रहे हैं। बालों की इस समस्या के लिए सदियों से अरंडी के तेल यानी कैस्टर ऑयल का उपयोग किया जाता है। यह घरेलू नुस्खा आज भी उतना ही प्रभावशाली है जितना पहले था। अब बात करते हैं बालों की ग्रोथ के लिए कैसे करें उपाय। हाँ दोस्तों, अरंडी के तेल को निकाला जाता है, अरंडी अरंडी से तेल निकाला जाता है। इसमें भरपूर मात्रा में फैटी एसिड होता है जो बाल बालों के ग्रोथ के लिए जाना जाता है। इसे लगाने से बाल बढ़ता है और Hair Growth को भी बढ़ावा देता है, डैंड्रफ को भी खत्म करता है। एंटीफंगल वाला यह अरंडी का तेल स्कैल्प इन्फेक्शन को ख़त्म करने में सहायता भी करता है। एंटीऑक्सीडेंट्स से भरपूर, जिसके कारण बाल का सेहत अच्छा रहता है और बालों का झड़ना ओमेगा सिक्स फैटी एसिड होता है जो बालों के लिए अच्छा माना जाता है। अब बात करते हैं बालों की ग्रोथ के लिए कैसे करें कंट्रोल ऑयल का उपयोग। हाँ दोस्तों, साल 2008 में रोमानिया में Carol Deva university of medicine and pharmacy की रिसर्च में बालों के लिए फैक्टर ऑयल के फायदे के उपयोग ऊपर रिसर्च किया था, जिसमें बहुत सी अच्छी आदतें बताई गई। लैक्सेटिव इफेक्टिव के चलते अरंडी का तेल उपयोग किया जाता है। रिसर्च में यह बताया गया है कि उन्होंने इसके रिसर्च से यह कंक्लूजन निकाला है कि इस इससे बाल झड़ना रुक जाते हैं और बाल तेज़ी से बढ़ते हैं और घने होते हैं। यह बालों पर स्टिमुलेटिंग और यानी कि स्टिमुलेटिंग और रिजेनरेट करने वाला तेल बताया गया। तो दोस्तों यह थी थोड़ी सी जानकारी कि हम किस प्रकार कौन सा तेल यूज करेंगे जो हमारा बाल काला, नेचुरली काला और घना हो। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो तक के लिए।